मेरे पैरे बच्चों कैसे हैं आप लोग एंटे के द्वारा जिस तरह की हरकते दिखाई जा लिया है नीट 2021 के रिजल्ट को ले करके इससे सिर्फ आफ ही नहीं आपके पैरेंट्स और आपके टिचर्स हम लोग भी काफी परेशान हैं कोई भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि क्या आपको याद होगा कि जब सुप्रिम कोर्ट में केस फाइल किया था उन्होंने खिलियर कट बोला था कि रिजल्ट एंटीए के साइट से प्रिपियर्ड है बस वह सुप्रिम कोर्ट की डिशीजन का वेट कर रहे है और रिजल्ट पब्लिश कर देगे इसी बीच 28 को रिजल्ट पब्लिश करने वाली है और 11 अबंबर तक आपका रिजल्ट जाने वाला है यह टेंटेटिव डेट है उस बेस में एक इन्फॉर्मेशन लिख हुई थी एंटीए के साइट से भी एंटीए के ऑफिस से कि 28 को ही रिजल्ट पब्लिश किया जागा और फाइनल अंसर सीट भी आजाएगा हर जगह हर नीच चैनल पर हर यूट्यूब चैनल पर आप यही देखने ते यही चल ला था कि 28 को रिजल्ट आने वाला है लेकिन एंटीए ने बिल्कुल ही पलट दिया और 28 को रिजल्ट पब्लिश नहीं किया अब भी इस वक्त का मैं बता रहा है अब वह क्या कर रही है सिर्फ उसी को बता होगा अगर आप कॉल करोगे नंबर पे तो आपको कुछ एकुरेट इंफॉर्मेशन नहीं मिलने वाला है क्योंकि वह कुछ नहीं बताते वह सिर्फ यही बात आपको बताएंगे कि 2-4 दिन में आजागा आपको अबी का क्या सिचुएशन है लेकिन एकजेक्टली कब किस वत आज आजागा कल आजागा दो दिन बाद आएगा चार दिन बाद आजागा ना तो डेट और नहीं टाइम किसी को पता है तो बस पैसंस रखे और अपने पास कोई रास्ता नहीं है देखते हैं फैली कब रिले जये शजाँ देखतन बाद एsलेशा करे, और भास येजाँ एसी सफे आजाए सने आजा है, बड़े करे तो बादए़के से जाए-णिकिस मते है लित का बभुए और लिताया वाहाँ क्रेंस ऑास्ता सैनी नहीं है, एस्वा किस भ हिता है में हम उलना क्या इ